नमस्कार, आप देख रहे हैं ANP Times और स्वागत है आपका हमारी ताजा अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस सर पर है और सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियां कर रहे हैं। ऐसे में आम आदमी पार्टी सुप्रीमो arvind kejriwal के लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। arvind kejriwal जहां एक तरफ पंजाब, दिल्ली और उत्तर भारत की सीटों को साधने में लगे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ ईडी के आठ समन के जवाब में जब कोर्ट ने उन्हें तलब किया तो उस पर उन्होंने अपनी बात रखी। दरअसल हाल ही में शुक्रवार को मुख्यमंत्री केजरीवाल की तरफ से अधिवक्ता राजीव मोहन और वरिष्ठ अधिवक्ता रमेश गुप्ता ने जिरह की। कोर्ट की तरफ से मिले दूसरे समन पर गुप्ता ने अपनी दलीलें पेश करते हुए केजरीवाल की सादगी का वर्णन कर दिया। दरअसल उन्होंने आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक के कपड़ों का जिक्र करते हुए कहा कि ऐसा आम आदमी कौन हो सकता है। उन्होंने कहा कि केजरीवाल के जैसा सामान्य आदमी कौन होगा, वो कभी सूट नहीं पहनते, कभी जूते नहीं पहनते, शर्ट भी जो पहनते हैं वो पैंट के बाहर रहती है, दिन में तीन बार कपड़े नहीं बदलते, वो एक सामान्य आदमी। ये उन्होंने उस बात को लेकर कहा कि जब ईडी ने उन्हें आठ समन भेजे और शराब घोटाले में केजरीवाल को एक हिरासत की बात की या फिर पूछताछ की बात की तो केजरीवाल वहां पर पेश नहीं हुए। वहीं वरिष्ठ अधिवक्ता रमेश गुप्ता ने बहस की शुरुआत करते हुए केजरीवाल को वकील के माध्यम से पेश होने या समन पर स्टे लगाए जाने की मांग की, जिसका विरोध करते हुए ए एस जी ने कहा कि तारीख बहुत पहले तय हो गई थी। वकील ने कहा मुझ पर क्या आरोप है, तीन समन जारी किए गए और केजरीवाल उपस्थित नहीं हुए, इसलिए मैंने धारा एक सौ चौहत्तर के तहत अपराध किया है। वहीं ईडी की ओर से पेश additional solicitor general S V Raju ने कहा कि सत्रह फरवरी का आदेश है और बचाव पक्ष उपस्थिति से एक दिन पहले अदालत के सामने राहत की मांग कर रहा है। सुनवाई के दौरान केजरीवाल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश हुए थे और अदालत को सोलह मार्च को व्यक्तिगत उपस्थिति का आश्वासन दिया था। अब उपस्थिति से वो छूट मांग रहे हैं, ये कोर्ट का निरादर है। बड़ी बात यह है कि शराब घोटाले में कथित आरोपी बताए जा रहे arvind kejriwal के लिए थोड़ा सा मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। हालांकि उन्होंने राहत की मांग की है। अब देखना होगा कि यहाँ पर कोर्ट उनको लेकर क्या बड़ा फैसला सुनाती है। फिलहाल इस खास अपडेट में इतना ही। हमें दे दीजिए इजाजत और हाँ, हमारे चैनल ANP Times को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।